हेलो गाइस, स्वागत है आपका मेरे चैनल में। आज की वीडियो में मैं आपको सूट की cutting सिखाऊंगी, जो शर्ट होती है हमारी उसकी cutting सिखाऊंगी। बिल्कुल सिंपल और इजी तरीका है। होप सो आपको पसंद आ जाए। पर वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट करूंगी कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। सबसे पहले हम जो फ्रंट साइड है उसको हम सीधा बिछाएंगे, जैसे मैं बिछा रही हूँ। अब इसमें नेक डिज़ाइन बना हुआ तो, तो मैंने नेक डिज़ाइन का सेंटर निकाल के ऐसे कपड़े को बिछा लिया है डबल फोल्ड में। ये देखिए, बिल्कुल सेट करते हुए कपड़े को ये नेक का सेंटर निकालेंगे। इसकी नेक डिज़ाइन बनी हुई थी, बिल्कुल सेट कर लिया है। नेक से नेक का बॉर्डर लाइन को दूसरी बॉर्डर लाइन से मिलाते हुए बिल्कुल सही से ऐसे मैंने सेट कर लिया है। वीडियो को स्किप मत करिएगा, अदरवाइज़ आप इसकी cutting प्रॉपर नहीं सीख पाएंगे। ये देखिए, मैंने कपड़े को अच्छी तरह बिछा लिया है। अब अच्छी तरह बिछाने के बाद मैं लेंथ चेक करूँगी, जितनी मुझे लेंथ रखनी है उसके अकॉर्डिंग। अब इसकी लेंथ मैंने चेक कर ली है, जो भी आपकी लेंथ हो उसके अकॉर्डिंग। उसके बाद हम नेक नेक देखेंगे, फ्रंट नेक कितना रखना है उसके अकॉर्डिंग हम निशान लगाएंगे। तो ये मैंने रख लिया है, लगभग सात इंच का नेक रखा है मैंने। उसके बाद मैं इसी निशान को सीधा कर लूँगी और नीचे वाली साइड से जितनी मेरी लेंथ है उस पर सीधा निशान लगा लूँगी। ये देखिए, ये सीधा निशान मैंने कर लिया है। अब इसके बाद मैं शोल्डर लूँगी। शोल्डर जो है वो डिपेंड करता है आपकी बैक नेक के ऊपर। अगर आपका बैक नेक जो है वो डीप है तो आपको उतना ही कम शोल्डर रखना है। अब इसमें मैं लगभग छः इंच तक, छः या सात इंच तक लेने वाली हूँ बैक नेक, तो इसलिए मैंने साढ़े छः ही लिया है। और इसका जो हमारा आर्म होल है, आर्म होल के लिए मैंने सात और पौने सात, आप साढ़े छः पे भी ले सकते हैं, वो डिपेंड करता है आपकी जो भी ब्रेस्ट हो उसका फोर्थ पार्ट करके जो भी आपका आएगा उसमें से डेढ़ इंच माइनस करेंगे। उसके बाद सेवन सेवन सेवन, सात, चौदह और इक्कीस पे निशान लगाएंगे। ये देखिए, अब ये जो शोल्डर वाला निशान था उसको मैंने सीधा कर लिया है, ये ये सीधा कर लिया है। अब उसके बाद मैं यहाँ से ये लाइन सीधी कर लूँगी।
ये लाइन मैंने सीधी कर ली है। ऐसे ही मैं कमर वाली लाइन भी सीधी कर लूँगी और ये हिप वाली निशान भी मैं सीधा कर लूँगी। हिप निशान अगर आपकी हाइट ज़्यादा है तो ये ज़्यादा भी हो सकता है। सात चौदह इक्कीस पे निशान बताए हैं मैंने आपको। ये जो नॉर्मल मेज़रमेंट है, नॉर्मल जो निशान है उस वो उस मेज़रमेंट बता रही हूँ। नॉर्मल इसी पे ड्राफ्टिंग होती है, बाकी आप इसको कम ज़्यादा अपने अकॉर्डिंग कर सकते हैं। सबसे अब मैंने यहाँ से जितनी मेरी चेस्ट है उसके अकॉर्ड उसका फोर्थ पार्ट कर लिया है और एक निशान लगा लिया है। अब इसमें मैं फोर्थ पार्ट कर रही हूँ। ये मैंने एक सूट पर से नाप लिया था, ये उस नाप के अकॉर्डिंग ही कर रही हूँ। जो मेरी मेज़रमेंट है उसका फोर्थ पार्ट। उसके बाद वन इंच मैंने नीचे की तरफ को लिया है। ऐसे ही मेरी कमर, कमर का भी फोर्थ पार्ट और ऐसे ही ये देखिए ये और यहाँ ये फिफ्टीन इंच पे आ रहा है, तो फिफ्टीन से सिक्सटीन भी जा सकता है। ये ये डिपेंड करता है आपकी हाइट के अकॉर्डिंग। तो जितनी भी आपकी हिप हो उसका फोर्थ पार्ट कर लीजिए। जैसे मान लीजिए आपकी हिप टोटल चालीस है तो चालीस का चौथा भाग आएगा चार। और उसके अलावा हम जो ये मैं बाहर निशान लगा रही हूँ ये डेढ़ डेढ़ इंच या दो इंच तक भी ले सकते हैं। तो यहाँ से मैं एक इंच ऐसे निशान लगाऊंगी, आधा इंच ऊपर की तरफ को, आधा इंच नीचे की तरफ को, ये, और यहाँ से एक इंच ऊपर की तरफ को और यहाँ से एक इंच नीचे की तरफ को मैंने बताया था आपको। यहाँ से एक इंच नीचे लेके जो लोअर चेस्ट है उसका निशान लगा के उसको मैंने सीधा गुलाई, हल्की सी गुलाई दी है और सीधा इंची टेप से मिला दिया है। तो ये देखिए, और ये जो बाहर वाला निशान है ये कटिंग के लिए हम एक्स्ट्रा लगा रहे हैं। डेढ़ इंच ले लीजिए और दो इंच भी ले सकते हैं। अब इसके बाद यहाँ से चेक करेंगे जितनी हमारी चेस्ट लाइन यहाँ इस वाली लाइन से यहाँ तक आ रही है, जैसे ये तीन इंच आ रही है तो मैं तीन इंच इधर को लूँगी और तीन इंच ही ऊपर वाली साइड से और इसको गुलाई दे दूँगी। ये जो तरीका है ये आर्म होल की शेप देने के लिए बहुत इजी है और इससे बहुत अच्छी फिटिंग आती है। अब जितनी मेरी यहाँ से हिप लाइन है उतनी ही मैं नीचे पल्ले के लिए निशान लगाऊंगी, उतना ही, क्योंकि मुझे ये स्ट्रेट पल्ला बनाना है। तो ये जो बाहर वाला निशान है उसको मैं सीधा कर लूँगी। अब यहाँ से ये फ्रंट नेक, ये फ्रंट पल्ले में हम अंदर की तरफ को गुलाई देते हैं और जो बैक वाला पल्ला होता है उसमें हमें आधा इंच बाहर की तरफ को देनी होती है गुलाई। तो ये जो अंदर वाली गुलाई है ये फ्रंट वाले पार्ट में आएगी और जो पीछे की गुलाई है वो पीछे वाले पार्ट में आएगी। तो मैंने दोनों ही एक ही पे ड्रॉ कर दिए हैं ताकि आपको इजीली समझ आ जाए। अब देखिए मैं इसकी कटिंग कर लूँगी।
आपको बाहर वाली लाइन ही कट करनी है जो मैंने ये ड्रॉ करी हुई है। ये देखिए ये कटिंग होगी। अब हम बैक पार्ट काटेंगे। तो बैक पार्ट के लिए मैंने जो बचा हुआ कपड़ा है उसी में से उसको मैंने डबल फोल्ड में बिछा लिया है और जितना मेरा पल्ला है मैंने उतना ही कपड़ा लिया है, एक्स्ट्रा नहीं ले रही हूँ, अदरवाइज़ वो कटिंग में चला जाएगा तो वो वेस्ट हो जाएगा। तो अभी मैं इस पल्ले को ऊपर रखूँगी और नीचे से तीन तीन इंच ड्रॉ करूँगी। तीन तीन इंच हम इसलिए ले रहे हैं क्योंकि हम तरपाई करेंगे बैक पल्ले में। फ्रंट वाले में गोटा लगा हुआ था तो मैंने इसको एज इट इज़ ही जितनी मेरी जितनी मेरी इसकी लेंथ है उसके अकॉर्डिंग लेके आधा इंच एक्स्ट्रा लिया था। हमने बैक वाले पल्ले को गले की तरफ से एक इंच एक्स्ट्रा ही काटना है क्योंकि कई बार हम जब गला जोड़ते हैं या गला बनाते जोड़ आपस में तीरे जोड़ते हैं या तो पीछे वाले पल्ले की लेंथ जो है वो कम हो जाती है कई बार। ये देखिए ये फ्रंट और बैक पल्ले दोनों कट गए हैं। तो अभी ये फ्रंट वाला जो पार्ट है वो मैंने लिया और इसकी जो मैंने गुलाई आपको स्टार्टिंग में बताई थी, ये वाली गुलाई अंदर की तरफ को कट कर देंगे। ये हमेशा जो हमारी आगे वाला पार्ट होता है उसमें कटिंग होती है। अब यहाँ से ढाई इंच मैंने गला लिया और यहाँ से मैं सात इंच गला ले रही हूँ। ढाई इंच इसकी चौड़ाई ली है और सात इंच इसकी विड्थ ली, नीचे की तरफ को लेंथ ली है। अब इसको राउंड शेप करते हुए इसको मैंने कट कर लिया है। अब एक स्टेप मैंने आपको बताना भूल गई, मैं तो वैसे भी बाद में कर लेती हूँ, पर ऐसे आपको दोनों पल्लों को साथ में रखते हुए यहाँ से ढाई इंच रखते हुए आधा इंच की आपने नीचे की तरफ को ये ऐसे काटना है, ये नीचे की तरफ को तिरछा काटना है आधा इंच। ये देखिए अब हम स्लीव्स काटेंगे। तो स्लीव्स के लिए मैंने कपड़े को डबल फोल्ड में बिछा लिया है और ये फोर फोल्ड में कर लिया है। अब जितनी मेरी चेस्ट है उसका फोर्थ पार्ट करेंगे और उसमें डेढ़ इंच की लूजिंग देके ये ऐसे करते हुए ऐसे ही निशान लगाऊंगी तिरछा। और अब ये कपड़ा थोड़ा कम हो रहा था फोर फोल्ड में, तो मैं यहाँ पे छोटा सा जोड़ डालूंगी जो बिल्कुल बाजू के नीचे आएगा, दिखेगा भी नहीं। तो ऐसे ये जोड़ रख लिया और यहाँ से मैं ये जितनी मेरी जितने मैंने लेंथ रखनी है उससे दो इंच एक्स्ट्रा लेके नीचे की तरफ को तीन इंच और ऊपर से भी तीन इंच और हल्की सी राउंड शेप दूंगी ये नीचे की तरफ को। और यहाँ मेरा जो आर्म होल आ रहा है वो वहाँ, और यहाँ से मोरी जो प्रॉपर मेज़रमेंट है ये वो ड्रॉ वो वाली ड्रॉ कर रही हूँ मैं। अब ये ड्रॉ कर ली। इसके अलावा मैं डेढ़ इंच एक्स्ट्रा लूँगी, डेढ़ इंच ही एक्स्ट्रा, क्योंकि ये मुझे कटिंग के लिए लेना है। और जो मैंने अंदर की तरफ को निशान लगाया है वो स्टिचिंग का निशान है। ये देखिए मैंने स्लीव्स भी कट कर ली हैं।
अब स्लीव्स कट करने के बाद ये देखिए, ये दो जोड़ जो हैं वो एक एक साइड पे आएंगे। एक इन दोनों जोड़ को मैं फ्रंट आगे की तरफ को ही जोड़ूंगी। तो आगे की तरफ को मुझे आधा इंच की अंदर की तरफ को काट डालनी है। जैसे हमने फ्रंट पल्ले में डाली थी वैसे ही फ्रंट साइड बाजुओं में भी डालेंगे। तो ये देखिए, ये मैंने कटिंग कर ली है, ये ऐसे आएगी, ये देखिए, और ये इसका जोड़ है। अब ये जो बाजू हो गई, ये फ्रंट और बैक दोनों पल्ले हो गए। अब ये मैं पाइपिंग भी बता देती हूँ आपको, ये गले के लिए लगाने के लिए। इसको हमेशा तिरछा काटिएगा, ऐसे काटना है हमने। और ऐसा काटने के बाद हम इसको ऐसे लगाएंगे, ऐसे करते हुए। तो ये हमारी बाजुएं, ये फ्रंट और ये बैक। होप सो गाइस आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो। अगर अच्छी लगी हो तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और फेसबुक और इंस्टा पर भी मुझे आप फॉलो करिएगा। Thanks for watching. मिलते हैं नई वीडियो के साथ।